क्या NEET Crack करना होगा और भी टफ? क्या लगता है बच्चों, क्या होगा इस बार NEET 2024 का एग्जाम क्या वाकई में टफ होने वाला है? ऐसी क्या-क्या चीजें हैं जो आज आप यहां पर जानने वाले हैं। एकदम फैक्ट मैं आपको बताऊंगा कि यार हो सकता है कि इस बार जो नीट का एग्जाम हो उसको क्रैक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा टफ हो। एग्जाम के लेवल की बात नहीं कर रहा हूं, अब यहां पर मैं बात कर रहा हूं एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले कैंडिडेट्स की, क्योंकि पहले तो सिर्फ बायोलॉजी वाले बच्चे ही नीट का एग्जाम देते थे और सिलेबस भी पहले ज्यादा था। तो अब यहां पर ऐसी क्या-क्या चीजें आ रही है जो हमें इस बात की ओर दिखा रही है, ये अंदेशा हमें क्लियर दे रही है कि यार हो सकता है कि इस बार नीट का एग्जाम और ज्यादा टफ हो क्रैक करना। क्यों, क्या-क्या चीजें हैं? तो उसमें से सबसे पहली चीज मैं यहां पर आपको बताना चाहता हूं, आपको पार्थ सर ने भी इसके बारे में बताया होगा कि अब जिनके biology as a additional subject है वो भी नीट का एग्जाम दे पाएंगे और एमबीबीएस की सीट ले पाएंगे। पहले जो मैथ्स वाले बच्चे होते थे वो नीट का एग्जाम दे ही नहीं पाते थे। अब मैथ्स वाले बच्चों को एक ऑप्शन ये भी तो मिल गया कि अब हम पीसीबी के, पीसीएम के साथ एक सब्जेक्ट बायोलॉजी भी ले लें एज अ एडिशनल सब्जेक्ट। तो पहले ऐसा नहीं सोचते थे। जैसे कि अगर मैं बात करूं, मैं खुद ट्वेल्थ में बेटा पीसीएम मेरा सब्जेक्ट था, अगर ऐसा मेरे को ऑप्शन मिल जाता था, अगर ऐसा मेरे को ऑप्शन मिल जाता तो मैं बायोलॉजी भी ले लेता एज एडिशनल सब्जेक्ट, ताकि मैं तीनों पढ़ ही रहा था, साथ के साथ ये भी पढ़ लूं। अब बट ऐसा जेई वाले बच्चों के लिए होगा कि अब बहुत सारे जेई वाले एस्पिरेंट ये भी करेंगे कि पीसीएम तो लेंगे ही लेंगे, साथ में बायोलॉजी भी लेंगे। तो कहीं ना कहीं वो बच्चे जो सिर्फ जेई की प्रिपरेशन कर रहे थे, अब वो बायोलॉजी भी एज ए एडिशनल सब्जेक्ट लेंगे और नीट का एग्जाम देंगे, और आगे चल करके अगर नीट को क्रैक करते हैं तो फिर एमबीबीएस कर सकते हैं, क्योंकि अगर उधर जेई में सिलेक्शन नहीं होता है तो इधर सिलेक्शन हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं क्या कंपटीशन बढ़ा? बिल्कुल बढ़ा। तो कहीं ना कहीं आपको अब और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है बेटा। तो अब आप ये ना सोचें कि यार नीट में तो बहुत सारे अटेम्प्ट होते हैं, हम अगर इस साल नहीं क्रैक कर पाए तो अगले साल क्रैक करेंगे, अगले साल नहीं कर पाए तो फिर एक और बार ट्राई करेंगे। भाई अब आपका कंपटीशन नीट वाले बच्चों के साथ तो था ही सही, अब उन बच्चों के साथ भी है जिनकी फिजिक्स ऑलरेडी बहुत अच्छी होगी, जिनकी केमिस्ट्री ऑलरेडी अच्छी होगी, क्योंकि वो बच्चे पीसीएम पढ़ रहे हैं, अर्थात उनकी मैथ्स तो अच्छी है ही सही, लेकिन अब जिन बच्चों की मैथ्स अच्छी होती है उनकी फिजिक्स भी अच्छी होती है। और बायोलॉजी वाले बच्चे बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनकी फिजिक्स वीक सब्जेक्ट होती है, इस वजह से वो उतना स्कोर नहीं कर पाते नीट के एग्जाम में। अब सोचो जो बच्चा ट्वेल्थ में ही पीसीएम है और बायोलॉजी भी है, तो क्या उस बच्चे को ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है? बिल्कुल। तो आप उन बच्चों से थोड़ा सा ज्यादा कंपटीशन फील करने वाले हैं बच्चों।
तो अब आपको थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ना होगा, हर एक सब्जेक्ट को और ज्यादा फोकस करना होगा, क्योंकि अब कंपटीशन और ज्यादा बढ़ चुका है। हाँ या ना? तो पहले तो सिर्फ बायोलॉजी वाले बच्चे ही, पीसीबी वाले बच्चे ही नीट का एग्जाम देते थे और उसको क्रैक करते थे, अब मैथ्स वाले बच्चे भी देंगे, हाँ है ना, जिनकी फिजिक्स ऑलरेडी स्ट्रोंग है, ध्यान रखिएगा। अगली बात, अगला एक और क्या है जिस वजह से आपका जो NEET 2024 है उसको क्रैक कर पाना थोड़ा सा टफ हो जाए, उसका कारण क्या है? नया सिलेबस। नए सिलेबस में से बहुत सारे चैप्टर रिड्यूस कर दिए गए हैं, तो अब क्या होगा, कम ही चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। तो पहले बहुत सारे बच्चे ऐसे होते थे कि सिलेबस कंप्लीट ही नहीं कर पाते थे, हाँ है ना। क्या कारण होता था कि सर बहुत सारे चैप्टर से इतना तो मैं कर नहीं पाऊंगा, थोड़े बहुत चैप्टर कर कंप्लीट कर लेता हूं। अब एनएमसी वालों ने ही सिलेबस रिड्यूस कर दिया, तो अब क्या हो गए, चैप्टर ऑलरेडी कम हो गए। पहले अगर मैं बात करूं केमिस्ट्री में से कौन कौन से चैप्टर हटा दिए गए, तो सरफेस केमिस्ट्री, सॉरी अगर मैं बात करूं यहां पर states of matter, solid state, surface chemistry, S block, hydrogen, metallurgy, polymer, chemistry in everyday life और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, ये चैप्टर केमिस्ट्री ने, एनएमसी ने हटा दिए केमिस्ट्री में से। तो अब चैप्टर कम हो गए। अब इन्हीं जो बचे हुए चैप्टर से इनके अलावा उन्हीं में से क्वेश्चंस आएंगे, जो कि लगभग हर एक बच्चा पढ़ता है। तो कहीं ना कहीं हर एक बच्चे के बीच में अब कंपटीशन ज्यादा हो गया, हाँ या ना। अगला बायोलॉजी में बात करूं तो कुछ टॉपिक्स है बेटा, जैसे कि कॉकरोच है जो आपका हटा दिया गया है, फ्रॉग आ रहा है, transport in plants, mineral nutrients, digestive system, ये कुछ टॉपिक्स हटा दिए गए हैं। अब जो बचे हुए टॉपिक्स हैं उन्हीं में से क्वेश्चंस आएंगे, हाँ है ना। कई बार ऐसे बहुत सारे गंदे टॉपिक होते थे जिनको कुछ ही बच्चे ढंग से पढ़ते थे, जैसे कि केमिस्ट्री की बात करूं तो ये टॉपिक्स ऐसे थे बेटा जिनको कुछ सेलेक्टेड बच्चे ही ध्यान देते थे, इनमें सारे नहीं पढ़ते थे। सारे जो चैप्टर पढ़ रहे हैं अब उन्हीं में से क्वेश्चन आने हैं सारे के सारे। तो कहीं ना कहीं कंपटीशन बढ़ा के घटा, बढ़ा, ये चीज भी क्लियर है। और फिर अगली बात कि यार एनएमसी ने फिर वापस से यहां पर एनटीए ने एक नया सिलेबस रिलीज किया, पुराना जो एनएमसी का सिलेबस था वही वापस से दोबारा से रिलीज कर दिया। तो मतलब वही रहेगा सिलेबस, कोई चेंज नहीं है। बायोलॉजी में जो चीजें जैसी थी वैसी होनी है, कोई दिक्कत उसमें आपको नहीं लेनी है। तो अब आपको बेटा थोड़ा ज्यादा पढ़ना होगा, प्लीज थोड़ा अच्छे से मेहनत करेंगे, सारी चीजें बढ़िया से करेंगे, सारी चीजें एकदम अच्छे से क्लियर होती चली जाएगी। और अगर बेटा अगर आप ढंग से और मेहनत करना चाहते हैं, अब तो आपको लग रहा है कि अब यार हम थोड़ा सा अब हमें ना सिस्टम में जाना पड़ेगा, सिस्टम के साथ मेहनत करके पढ़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि तभी नीट निकल सकता है। पहले तो हम कि थोड़ा बहुत इधर उधर कर कुरा के पढ़ लेते थे, लेकिन अब हमें हर एक सब्जेक्ट को और स्ट्रोंग बनाना है। तो स्ट्रोंग बनाना है तो बेटा Doubtnut पर चल रहा है UDAAN Batch, लाइव बैच, उसको ज्वाइन कर सकते हो बढ़िया से अच्छे से और अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते हो, क्योंकि अब मजबूत तैयारी ही आपके सिलेक्शन को पुख्ता करेगी।
मैं यहां पर आपको डराने नहीं आया हूं, मैं यहां पर आपको यह बताने आया हूं, आपको हकीकत से रूबरू करवाने आया हूं कि अब यार इन बच्चों के साथ भी आपका कंपटीशन होगा। पहले जो पीसीएम वाले वो अलग एग्जाम देते थे, अगर किसी को ऑप्शन मिल जाए, जैसे कि मान लो मेरे पास दो चॉइस हो, आप जेई का भी एग्जाम दे सकते हो, नीट का भी एग्जाम दे सकते हो, बस बायोलॉजी एडिशनल में ले लो कि भाई क्यों नहीं लूंगा। तो अब ये बच्चे भी तो क्या करेंगे, एडिशनल सब्जेक्ट बायोलॉजी ले ही लेंगे, तो कहीं ना कहीं आपका कंपटीशन बढ़ेगा। तो इस साल ही निकाल लो नीट का एग्जाम जिसमें आपका फायदा है बेटा। ओके, तो ये आपके लिए मैं एक एडवाइस लेकर आया हूं, तो आप इस चीज को सही वे में लें, बढ़िया से पढ़ें और अच्छे से अपने नीट के एग्जाम को क्रैक करने के लिए पूरी जद्दोजहद लगा दें। ओके, तो ये मौका फिर बाद में नहीं आएगा, तो कोशिश करें बढ़िया से बढ़िया अच्छा सा एग्जाम दें और अच्छे से अपने मार्क्स बूस्ट करें और बढ़िया से उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग करते हुए पढ़ाई करें। कोई भी अब आपको ये नहीं सोचना है कि यार मेरा बैकलॉग हो गया फिर मैं होपलेस ना हो। अच्छे से मेहनत करें, अच्छे से कोशिश करें और जो कोशिश करता है बेटा उसकी हार नहीं होती है। ठीक है, आप बढ़िया से मेहनत करेंगे तो सारी चीजें आप क्रैक कर पाएंगे। और जो बच्चा ऑलरेडी पढ़ रहा है, मेहनत कर रहा है, तो उसके लिए कोई एग्जाम टफ नहीं होता, वो क्रैक कर लेगा, उसको तो सिर्फ एक सीट चाहिए। तो I hope आज का ये पूरा का पूरा सेशन आपको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करेगा, आपको एक नई एनर्जी देगा, आपको एक पुश देगा कि यार अब तो मुझे करना है, हाँ या ना। तो कहीं ना कहीं इन सारी बातों को आपको फील करना है बढ़िया से अच्छे से। अगर आप एक नीट एस्पिरेंट है, आपके अंदर एक डॉक्टर बनने का जुनून है, तो इन सारी चीज़ों को जरूर फॉलो करें बेटा। तो कहीं ना कहीं हम जब एग्जाम दे रहे हैं ना, तो हमें एग्जाम के अलावा इन चीज़ों को भी देखना ज़रूरी है। तो आप सभी का बेटा बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।